हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन Term 2 में आ सकते हैं। तो चलिए सभी क्वेश्चंस और उसके आंसर्स को समझते हैं। क्वेश्चन दिया गया है, what happens, क्या होगा। वन नंबर में है कि ethanol is burnt in air. जब इथेनॉल को एयर के साथ बर्न किया जाए तो हमें इसको केमिकल इक्वेशन के रूप में भी दिखाना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इथेनॉल और एयर का रिएक्शन करवाएंगे। तो इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है, C H three C H two O H, और एयर है तो एयर के लिए हमने ऑक्सीजन लिख लिया। तो हमें मिलेगा क्या, तो ये दोनों को जब हम इथेनॉल और एयर को जब हम रिएक्शन करवाते हैं यानी बर्न्ट होता है तो इससे हमें कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और हीट मिलता है। तो ये वाला जो रिएक्शन है आपको याद रखना है, ठीक है। और हम इस तरह से लिख सकते हैं कि when ethanol is burnt in air, जब इथेनॉल को हवा के साथ बर्न किया जाता है तो इससे हमें क्या मिलता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर वेपर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन था। इसी का सेकेंड क्वेश्चन दिया गया है कि a piece of sodium is dropped into ethanol. अब यहाँ पे इथेनॉल को किसके साथ ड्रॉप किया जा रहा है, सोडियम के साथ, ठीक है। तो एक साइड में हम क्या लिखेंगे, इथेनॉल लिखेंगे। तो इथेनॉल का वही जो हमने फॉर्मूला ऊपर में लिखा था वही हमने यहाँ पे लिखा है भाई, C H three C H two और ओ एच। और इस बार यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है सोडियम, तो यहाँ पे ऑक्सीजन के जगह पे हमने यहाँ सोडियम ले लिया, ठीक है। तो इसमें क्या बन जाएगा हम लोग का, सोडियम इथॉक्साइड, ठीक है, सोडियम इथॉक्साइड मिलेगा और साथ ही हाइड्रोजन गैस मिलेगा। तो ये सब जो इक्वेशन होता है ये आपको याद रखना होता है कि जब हम इथेनॉल को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाएं तो क्या मिलेगा, चाहे इथेनॉल को सोडियम के साथ रिएक्ट करवाएं तो क्या मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आंसर हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं कि when a piece of sodium is dropped into ethanol forms sodium ethoxide, ये सोडियम इथॉक्साइड आया था और हाइड्रोजन आया था। तो ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन था और पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं। चलिए आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है कि the electronic configuration of an element is two eight four. किसी एक एलिमेंट का यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दे दिया गया है। अब आगे क्वेश्चन है कि state its group and period in the modern periodic table. तो इस वाले एलिमेंट का कौन सा ग्रुप में आएगा, कौन सा पीरियड में आएगा, मॉडल पीरियोडिक टेबल के अनुसार वो हमें बताना है। देखो इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक फिक्स है कि ज़रूर आएगा। साइंस का जो सैम्पल पेपर सीबीएसई ने निकाला है तो उसमें भी इस तरह का एक क्वेश्चन दिया है। तो ये क्वेश्चन फिक्स है कि इस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम में ज़रूर आएगा।
तो देखिए इसको बनाना कैसे है। क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि ये जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया गया है, तो ये कौन सा ग्रुप में आएगा और कौन सा पीरियड में आएगा। तो ग्रुप के लिए अगर हम बात करें तो ग्रुप के लिए आपको यहाँ पे जितने भी यहाँ पे आए हुए हैं इन सबको प्लस कर लो, ठीक है। जो भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दिया गया है उन सबको आप प्लस करें। टू और एट टेन, टेन और फोर फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन हो गया। That means कि ये फोर्टीन्थ ग्रुप में आएगा, ठीक है। आपने मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पढ़ा हुआ होगा, ठीक है। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में ये सब जो होता है ये ग्रुप होता है, ठीक है। ये सब सारे ऐसे करके ग्रुप होते हैं और ऐसे वाला को पीरियड कहते हैं, ठीक है, ऐसे वाले को पीरियड कहते हैं। तो ये टोटल इसमें जोड़ने पे आपका फोर्टीन आ रहा है, that means कि फोर्टीन ग्रुप में आएगा, ठीक है। फोर्टीन्थ ग्रुप में ये वाला आ जाएगा, ये वाला एलिमेंट, जो भी एलिमेंट है। सेकेंड क्वेश्चन में एलिमेंट का नाम भी लिखने के लिए बोला गया है, तो उसमें भी हम बताएंगे आपको कैसे आप नाम भी लिख सकते हो। इसमें फिर पीरियड पूछा गया था कि कौन सा पीरियड में आता है, तो पीरियड के लिए आपको ध्यान में रखना है कि इसमें टोटल कितने सेल बने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट में यहाँ पे टू है, that means कि फर्स्ट सेल में दो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो होंगे। सेकेंड में एट है, ठीक है, यहाँ पे एट इलेक्ट्रॉन हुए, और थर्ड में फिर फोर है, ठीक है, यानी कि चार इलेक्ट्रॉन। तो इसमें टोटल कितने सेल बने, एक दो तीन, जितने सेल बनेंगे उतना ही पीरियड में आएगा, ठीक है। तो ध्यान में रखना है जब ग्रुप का बात किया जाए तो टोटल काउंट करके लिख देंगे, अगर पीरियड का बात किया जाए तो देखेंगे यहाँ पे टोटल कितने सेल बने, दो आठ और चार, यानी कि एक दो, टोटल तीन सेल बने हैं। तो ग्रुप में हम लोग लिख लेंगे, यहाँ पे ग्रुप का देखो फोर्टीन्थ ग्रुप लिखा है और पीरियड का यहाँ पे थ्री लिखा है। अच्छा, यहाँ पे एक बात का और ध्यान में रखना है, जैसे कि अभी मैंने बोला कि इन सब को प्लस करने के बाद जो आएगा वही ग्रुप होगा, ठीक है, जैसे आठ दो दस और चार चौदह, यानी कि फोर्टीन्थ ग्रुप में। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि मॉडर्न पीरियडिक टेबल हम पढ़े हुए हैं तो उसमें आपको पता होगा कि टोटल अठारह ही ग्रुप होते हैं, ठीक है। तो एटीन्थ के बाद जैसे ही नाइनटीन्थ अगर आ जाए, जोड़ने के बाद जैसे नाइनटीन आ जाए, इन सबको जोड़ने के बाद नाइनटीन आ जाए, तो नाइनटीन्थ अगर आता है तो वहाँ पे ध्यान में रखना है कि आपको एटीन घटा देना है, ठीक है। एटीन आपको इस तरह से घटा देना है, जितना भी आएगा वही हुआ, ठीक है। जैसे मान के चलो जोड़ने के बाद ट्वेंटी थ्री आया तो ट्वेंटी थ्री में एटी घटा लेंगे, ठीक है, जो भी आएगा वही आपका उतना ही ग्रुप में आंसर हो जाएगा। तो हालांकि जो आपके एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन आएंगे वो नाइनटीन से कम ही आएंगे, नाइनटीन से ज़्यादा नहीं आएंगे, तो इस बात का ध्यान रखें। अब सेकेंड क्वेश्चन में हमें एलिमेंट का नाम लिखने के लिए बोला है, तो एटॉमिक नंबर कितना आएगा, तो इन सबको प्लस करने के बाद टू एट टेन, टेन और फोर फोर्टीन, तो एटॉमिक नंबर भी फोर्टीन ग्रुप में आएगा, एटॉमिक नंबर भी फोर्टीन होगा, ठीक है। तो फोर्टीन आया 14 का एटॉमिक नंबर किसका होता है, तो सिलिकॉन का होता है, ठीक है। That means कि यहाँ पे जो हम लोग का आंसर होगा name of the element is silicon, तो सिलिकॉन आंसर हो गया। वहीं इसका हमें एक फिजिकल प्रॉपर्टीज़ लिखने के लिए बोला गया है, तो सिलिकॉन क्या है, एक नॉन मेटल है और ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि it is a non metal, so it is a poor conductor of electricity. एक कोई भी आप फिजिकल प्रॉपर्टी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये ज़्यादा ईजी था। सो ये क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 दिया गया है कि study the diagram given below and answer the questions that follow. यहाँ पे एक डायग्राम दिया गया है, इस डायग्राम को देखना है और नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इसके आंसर्स लिखने हैं। तो क्वेश्चन ए में दिया गया है कि why do the iron filings arrange in such a pattern. ये वाला एक बार मैग्नेट है और यहाँ पे ये सब जो आपको दिख रहा है ये सब सारे आयरन फिलिंग्स हैं। तो क्वेश्चन में दिया गया है कि ये जो आयरन फिलिंग्स हैं वो इस तरह के पैटर्न में क्यों अरेंज हुए हैं, ठीक है। तो देखो आंसर में हम क्या लिखेंगे कि the iron filings arrange themselves in a pattern because they get attracted by the bar magnet. जो ये आयरन फिलिंग्स है वो इस पैटर्न में इस तरह से इसलिए है क्योंकि ये जो आयरन फिलिंग्स को क्या कर रहा है, ये बार मैग्नेट अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। तो अट्रैक्ट करने के कारण ये आयरन फिलिंग्स इस तरह के पैटर्न में हुए हैं, ठीक है। इसके बाद आंसर में ये भी लिखा गया है कि the pattern that they form can be also called the magnetic field lines of the bar magnet. यानी कि यहाँ पे ये जो पैटर्न बने हैं, ठीक है, तो ये सब सारे जो लाइन दिख रहे हैं ये सब सारे लाइंस को हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी कहते हैं, ठीक है। आपने magnetic effect of electric current अगर पढ़ा हुआ है तो आसानी से आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते थे। इसमें सेकेंड क्वेश्चन है what does the pattern demonstrate. ये जो पैटर्न है ये क्या दिखा रहा है, क्या प्रदर्शित कर रहा है, ठीक है। तो क्या दिखा रहा है, चलिए यहाँ पे देखते हैं। लिखा गया है कि the pattern is demonstrated that the magnetic field is the stronger at the poles of the magnet and the magnetic field becomes weaker if we goes far from the magnet. यानी कि यहाँ पे ये जो पैटर्न बने हैं, ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बने हुए हैं, तो ये जो पोल्स है इस पोल्स के पास में ये जो मैग्नेटिक फील्ड होते हैं ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये जितना दूर जाएगा, जैसे यहाँ पे सबसे ज़्यादा दूर होता है तो ज़्यादा दूर होने से ये ज़्यादा वीकर होते हैं, ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, ठीक है। तो बस यही जो आंसर है वो हमें लिख देना है। सो, ये क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हमने 3 को देख लिया है। चलिए नेक्स्ट आगे अब हम क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं।
तो अब क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया है कि two elements X and Y have atomic numbers 12 and 16 respectively. यहाँ पे दो एलिमेंट्स दिए गए हैं एक्स और वाई, जिसके एटॉमिक नंबर हैं 12 और 16। तो पहले आप ये पता कर ले कि एक्स क्या है, यानी कि एटॉमिक नंबर अगर 12 है तो एक्स कौन सा एलिमेंट होगा, 12 एटॉमिक नंबर किसका होता है, तो मैग्नीशियम का। तो एक्स यानी कि जो एक्स एलिमेंट होगा वो क्या होगा, मैग्नीशियम होगा। वहीं जो वाई एलिमेंट होगा जिसका एटॉमिक नंबर 16 दिया है, तो 16 एटॉमिक नंबर किसका होता है, तो सल्फर का। तो वाई क्या हो गया, वाई एलिमेंट क्या हो गया, सल्फर। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या दिया गया है। क्वेश्चन है कि to which period of the modern periodic table do these two elements belong. अब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अनुसार कौन सा पीरियड में ये दोनों ही एलिमेंट आएंगे। यहाँ पे हमने जो दो एलिमेंट्स देखे मैग्नीशियम और सल्फर, ये मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अनुसार कौन सा पीरियड में आएंगे। तो पीरियड के लिए इससे पहले वाले एक क्वेश्चन में मैंने आप लोगों को बताया था कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद जितने सेल बनेंगे हम देख लेंगे, और जितने सेल बनेंगे उतना ही पीरियड में आएगा। ठीक है, जैसे 12 का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने जाएं तो सबसे पहले 2 होगा, इसके बाद दूसरे सेल में 8 होता है, तीसरे सेल में फिर 8 लेते हैं, तो यहाँ ऑलरेडी 2 और 8 10 हो चुका है, 10 प्लस 2 12 होगा। तो यहाँ पे हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिया। यहाँ पे टोटल कितने सेल बने, 1 2 3, ठीक है, टोटल 3 सेल बने। That means कि एक्स जो एलिमेंट होगा वो तीसरे थर्ड पीरियडिक टेबल में आएगा, ठीक है, थर्ड पीरियड में आएगा, ओके, थर्ड पीरियड में। वहीं अगर हम वाई का बात करें जिसका एटॉमिक नंबर 16 दिया गया यानी सल्फर, तो इसका भी अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे 2 8 10, 10 और 6 16, तो इसमें भी 3 ही सेल बनेंगे। That means कि ये भी थर्ड पीरियड में ही आएगा। सो हम आंसर में देखो यहाँ पे लिखे भी हैं, यहाँ पे जो एलिमेंट था एक्स और वाई ये लिख लिए, एटॉमिक नंबर एक का 12 था, दूसरे का 16 था। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की है 12 का तो 282 आया, 16 का 286 आया। तो यहाँ पे दोनों जो एलिमेंट आया both X and Y belong to third period. क्यों? क्योंकि दोनों में थ्री थ्री सेल्स बन रहे थे। ठीक है, सो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब इसी में एक क्वेश्चन बी भी दिया गया था कि what type of bond will be formed between them and Y. इसमें यहाँ पे दो जो एलिमेंट दिए गए थे ये दोनों ही एलिमेंट के बीच में किस तरह का बॉन्ड बनेगा और क्यों बनेगा। तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कितने तरह के बॉन्ड होते हैं। तो बॉन्ड दो तरह के होते हैं, एक कोवैलेंट बॉन्ड, दूसरा आयोनिक बॉन्ड। ठीक है, तो आयोनिक बॉन्ड और कोवैलेंट बॉन्ड क्या होते हैं? तो आयोनिक बॉन्ड जिसमें मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो होता है आयोनिक बॉन्ड, और दोनों अगर नॉन मेटल हो या फिर दोनों मेटल हो तो उसमें बनता है कोवैलेंट बॉन्ड। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे जो 12 था that means कि 12 किसका एटॉमिक नंबर था, मैग्नीशियम का, और 16 किसका था, सल्फर का। तो ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, तो मेटल और नॉन मेटल के बीच में कौन सा बॉन्ड बन गया, आयोनिक बॉन्ड। तो इसका आंसर हम आयोनिक बॉन्ड लिखेंगे सेकंड वाले का।
लेकिन अगर आपको पहचानने के लिए नहीं आ रहा है कि कैसे हम पहचानेंगे, जैसे ये कैसे मेटल हुआ, ये कैसे नॉन मेटल हुआ, तो इसके लिए भी यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ पे जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, यानी सबसे लास्ट में जो इलेक्ट्रॉन है, इसमें अगर फोर से कम आए तो फोर से कम आए तो ये होगा मेटल, ठीक है। फोर से कम आता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो मेटल, और अगर फोर से ज़्यादा आता है तो non metal, except hydrogen, hydrogen को छोड़ के ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये मेटल हो गया क्योंकि यहाँ पे बैलेंस इलेक्ट्रॉन टू है, फोर से कम है तो ये मेटल हो गया, ये फोर से ज़्यादा है यानी कि नॉन मेटल। तो मेटल नॉन मेटल के बीच में बनेगा आयोनिक बॉन्ड, ठीक है। सो यहाँ पे सेकेंड वाले क्वेश्चन का हम आंसर लिख सकते हैं कि ionic bond will be formed. इसी में क्वेश्चन सी भी दिया गया है कि give the chemical formula of the compound formed. यहाँ पे यहाँ जो कंपाउंड फॉर्म्ड हुआ उसका केमिकल फार्मूला लिखना है। देखो एक बना मैग्नीशियम और दूसरा बना सल्फर, ठीक है। तो इसका फॉर्म नाम केमिकल फार्मूला क्या हो गया, एम जी एस, नाम क्या बोलेंगे, मैग्नीशियम सल्फाइड। तो यही पे लिख दे एम जी एस और आप ब्रैकेट में मैग्नीशियम सल्फाइड भी लिख सकते हैं। सो ये क्वेश्चन नंबर फोर हो गया। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे दिया गया है जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का, और इसमें एक न्यूमेरिकल भी है, ऐसा क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन में हर बार पूछा जाता है। तो क्वेश्चन दिया गया है कि write the mathematical expression for Joule's law of heating. Joule's law of heating का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम आंसर को देखते हैं। जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग क्या होता है, तो according to the Joule's law of heating, heat produced in a resistor is directly proportional to the, first में दिया गया square of current I, resistance R और टाइम टी। यानी कि जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग, इसको हम एस से डिनोट करते हैं, ठीक है। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका किसका होता है, स्क्वायर ऑफ करंट यानी कि आई का स्क्वायर, रेसिस्टेंस यानी कि आर और टाइम है टी। तो ये आपका एक फॉर्मूला भी बन जाएगा, H is directly proportional to I square R T, यानी इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं H is equal to I square R T. तो यही आपका मैथमेटिकल फॉर्म हो गया जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग का। अगर आप इतना लैंग्वेज में नहीं लिखना चाहते हैं तो अगर आप इसी को डायरेक्ट लिखते हैं तो भी आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। डिपेंड करता है कितने मार्क्स का है। अगर टू मार्क्स का रहा तो आपको इस सब पूरा लिखना पड़ेगा। अगर ये क्वेश्चन ए वन मार्क्स में पूछा जाता है तो आपको सिर्फ यही वाला लिखना है, ठीक है। अब इसी में एक क्वेश्चन बी भी दिया गया था जो कि एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन था, तो इसे देखते हैं। लिखा गया है compute the heat generated while transforming 9600 coulomb. अब देखो कुलम्ब में दिया गया है, that means कि ये क्यू का वैल्यू होगा, क्योंकि कुलम्ब क्यू का ऐसा यूनिट होता है, ठीक है। तो ये क्यू का वैल्यू हो गया। इसके बाद यहाँ पे टू आवर्स दिया गया है तो ये टाइम हो गया टू आवर, और पोटेंशियल डिफरेंस दिया गया है यानी कि वी का वैल्यू दिया गया है फोर्टी वोल्ट, और हमें निकालने के लिए बोला गया है हीट, जो कि अभी हमने यहाँ पे जो फॉर्मूला देखा यही वाला फॉर्मूला पे पुट करके हम निकालेंगे। लेकिन क्वेश्चन में हमें आर भी नहीं दिया है और आई भी नहीं दिया है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो वैल्यू दिया गया है जिसका इसका वो लिखेंगे। चार्ज यानी कि क्यू का वैल्यू दिया लिख लिए। टाइम दिया गया था टू आवर्स, आवर्स को हम यहाँ पे सेकंड में कन्वर्ट किए। कैसे कन्वर्ट किए, तो टू आवर्स था, पहले इसे मिनट में कन्वर्ट किए तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई किए, फिर मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दिए, इन सबको मल्टीप्लाई किए तो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। और पोटेंशियल डिफरेंस that means कि वी का वैल्यू दिया गया था फोर्टी, इसे लिख लिए। अब एक फॉर्मूला होता है हीट का, H is equal to V I T, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला आपको याद भी रखना है, तो ये वाला हम यहाँ पे लिखे हैं। और क्वेश्चन में हम लोग का V का वैल्यू दिया गया है, T का वैल्यू दिया गया है, I का वैल्यू नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो V है, T है, I नहीं है, ठीक है, Q है हमारे पास। तो Q से रिलेटेड एक यहाँ पे फॉर्मूला I का जो होता है वो होता है I is equal to Q by T, ठीक है, क्योंकि I का वैल्यू दिया है नहीं, तो I का फॉर्मूला होता है Q by T, ठीक है, Q is equal to I होता है तो I is equal to Q by T हो गया। तो ये जो Q by T है अब हम इस I के जगह पे पुट कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे जो I है इसके जगह पे Q by T put करेंगे, तो H is equal to क्या हो जाएगा V, और I के जगह Q by T हो गया, T हो गया। यहाँ से आप T T को कैंसिल भी कर सकते हो, सिर्फ आपके पास बच जाएगा V Q। तो V का वैल्यू हमने ऊपर में देखा कि 40 था, Q का वैल्यू नाइन्टी सिक्स थाउजेंड था, इन दोनों को मल्टीप्लाई किए तो इतना आ जाएगा। और ये जूल में है तो आप आंसर यहाँ भी छोड़ सकते हो, जूल को अगर किलो जूल में कन्वर्ट करना है तो बस आपको 1000 से डिवाइड कर लेना है, ठीक है, 1000 से डिवाइड कर लेना है, तीन जीरो आपका कट जाएगा, ठीक है, तीन जीरो इस तरह से कट जाएगा तो सिर्फ three eight four zero kilo joule हो जाएगा, ठीक है। तो जूल को बस किलो जूल में कन्वर्ट कर दिया गया है।
अब एक लास्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया है, in the given circuit find. यहाँ पे एक सर्किट दिया गया है, ठीक है, तो निकालने के लिए क्या बोला गया है, तो ए नंबर में है कि total resistance of the network of the resistors, हमें निकालना है टोटल रेसिस्टेंस। तो टोटल रेसिस्टेंस हम कैसे निकालेंगे, देखो यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, करंट फ्लो के यहाँ पे करंट डिवाइड हो गया। जब करंट दो भागों में बट जाता है तो पैरेलल हो जाता है, ठीक है, और आगे अगर बढ़ते जाएगा तो वो सीरीज़ में होता है, और सीरीज़ में होता है तो डायरेक्ट हम दोनों रेसिस्टेंस को प्लस कर लेते हैं, ठीक है, R one plus R two. जैसे अगर सपोज इसको आर वन मान लो, ये are to मान लो, ठीक है, और करंट यहाँ से आया ऐसे करके जा रहा है, तो सीधा जा रहा है यहाँ पे तो बटा नहीं, डायरेक्ट इन दोनों को प्लस कर दिए। तो यहाँ पे देखो सॉल्यूशन में आर वन हम निकाल रहे हैं, डायरेक्ट इन दोनों को प्लस कर दिए तो सिक्स ओम हो गया। इसी तरह से ये करंट ऐसे आया तो यहाँ पर भी ये डायरेक्ट करंट जा रहा है, यानी कि ये भी सीरीज़ में होगा, तो सीरीज़ में फिर दोनों को डायरेक्ट प्लस कर दिए, तीन और तीन यहाँ पर भी छः हो गया, तो ये भी देखो छः हो गया।
अब ये क्या हुआ था कि यहाँ से करंट इस तरह से बट गया था, ठीक है, स्प्लिट हो गया। तो जब करंट स्प्लिट होता है तो वो पैरेलल में हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो वैल्यू आया सिक्स और इसका जो वैल्यू आया सिक्स, अब ये पैरेलल में हो जाता है तो पैरेलल में हम वन बाई करके लिखते हैं, यानी one by six plus one by six. तो यही वाला चीज़ यहाँ पे लिखा गया है, पैरेलल के लिए formula one by R one plus one by R two ऐसे करके, ठीक है। तो आर वन का वैल्यू सिक्स हो गया, आर टू का वैल्यू सिक्स हो गया, जो हमने यहाँ पे वैल्यू निकाला था वही है, ठीक है। अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे, सिक्स सिक्स का सिक्स ही हो जाएगा, वन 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 टू हो गया, तो यही है टू बाई सिक्स। यहाँ पे ये काट सकते हैं, टू थ्री जा सिक्स यानी वन बाई थ्री, यानी कि वन बाई आर का वैल्यू वन बाई थ्री आया, तो आर का वैल्यू कितना होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो थ्री हो जाएगा। सो यहाँ पे आर का वैल्यू थ्री हो गया। सो यही हमें निकालना था, टोटल रेसिस्टेंस यही हमें निकालना था थ्री। एक और क्वेश्चन दिया गया है करंट थ्रू एमीटर ए, हमें करंट निकालना है। तो करंट के लिए फॉर्मूला हम यूज करते हैं V is equal to I R, क्योंकि वोल्ट भी दिया है, V का भी वैल्यू यहाँ पे सर्किट में दिया गया है सिक्स वोल्ट, ठीक है। और यहाँ पे हमने रेसिस्टेंस भी ऑलरेडी निकाल लिया है थ्री ओम। तो हमें निकालने के लिए अगर क्वेश्चन में सेकेंड क्वेश्चन में यहाँ पे करंट बोला गया है तो हम आसानी से ये वाला फॉर्मूला पुट करके बना सकते हैं V is equal to I R, ठीक है। आई निकालना है तो आई का फॉर्मूला वी बाई आर हो जाएगा। वोल्ट दिया गया था छः और करंट हमने थ्री निकाला है, तो इस तरह से काटेंगे, सॉरी रेजिस्टेंस हमने थ्री निकाला था, तो इस तरह से काटेंगे थ्री टू जा सिक्स, तो two ohm sorry two ampere current का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आज हमने छः क्वेश्चंस को देखा है और आगे हम दूसरे वीडियोज़ में और भी इसी तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते रहेंगे। तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.